क्वेश्चन है हमारे पास four x square plus five root two x minus three और इनके हमें जीरोस फाइंड करने हैं और इनके रिलेशनशिप को इनके कोएफिशिएंट के साथ वेरीफाई करना है। फर्स्ट क्वेश्चन कंसीडर कर लेते हैं। लेट पी ऑफ एक्स जो है this equals to four x square plus five root two x and minus three है। जब इसका मिडिल टर्म को स्प्लिट करेंगे तो ये four x square plus six root two x minus root two x and minus three आ जाएगा। इन दोनों में जो कॉमन है हमारे पास फोर, फोर में और सिक्स रूट टू में, देखिए यहां पर हम क्या लिख सकते हैं, आ, आप इसको टू इंटू टू लिख दो एक्स स्क्वायर, थोड़ा बेहतर, और इसको ब्रेक कर लेते हैं, two into three into root two x और यहां पर आएगा minus root two x and minus three आएगा। अभी जो आएगा देखो टू तो कॉमन है ही और रूट टू में और टू में रूट टू कॉमन होता है, दैट मीन्स कि ये आपके पास ठीक है टू रूट टू कॉमन आ गया, two root two x common आ गया। ठीक है, यहाँ पे टू को ले लिया, टू को हमने root two into root two लिख सकते हैं, तो एक रूट टू कॉमन आ गया, दैट मीन्स कि रूट टू एक्स एंड क्या हो गया टू रूट टू कॉमन आ गया एंड प्लस थ्री बचेगा और यहाँ पे माइनस वन कॉमन लेंगे तो root two x and plus क्या बचेगा, ये थ्री बचेगा। ठीक है, जब इसे आगे हम ब्रेक करेंगे तो this will be two root two x and minus one और यह आ जाएगा root two x and plus three आ जाएगा। जब इनका हम जीरोस फाइंड करेंगे तो आपको पता है कि पी ऑफ एक्स को हमें जीरो के इक्वल करना पड़ेगा, this means two root two x minus one और यहाँ पे root two x and plus three को जीरो के इक्वल करना पड़ा। इसका मतलब कि एक एक्स का value one upon two root two आएगा और दूसरे एक्स का वैल्यू माइनस थ्री अपॉन क्या आएगा, रूट टू आएगा। अब इनके सम को हम फाइंड कर लेंगे, यानी कि अल्फा प्लस बीटा जो होगा, ठीक है, एक को हम अल्फा मान लेंगे और एक पार्ट को बीटा मानेंगे, तो one upon two root two and minus क्या हो गया थ्री बाई रूट टू, तो ये जो आएगा आपके पास टू रूट टू, तो ये आपके पास आएगा that is one and minus it root two कटेगा तो टू बचेगा, ठीक है, और ये माइनस सिक्स, तो दिस इक्वल्स टू आएगा आपके पास है minus five by two root two होगा। और ये किसके इक्वल होना चाहिए, माइनस बी अपॉन ए, यानी कि माइनस बी अपॉन ए, और बी चेक कर लेंगे, बी क्या होगा, कोएफिशिएंट ऑफ एक्स, ठीक है, दैट मीन्स कि फाइव रूट टू, ठीक है, तो माइनस ये आ गया फाइव root two upon a जो होगा coefficient of x square that is four के बराबर आएगा। ठीक है, अब यहाँ पे हम क्या लिख सकते हैं, आप देखिए अभी भी आपको बिल्कुल सिमिलर नहीं दिख रहा है, तो minus five root two, four को हम लिखेंगे two into root two into root two, तो ये रूट टू कैंसिल हो जाएगा, that equals to minus five by two root two आ गया। ठीक है, और जब इनके प्रोडक्ट को हम फाइंड करेंगे यानी कि अल्फा इंटू बीटा को फाइंड करेंगे तो आपको पता है कि that is, uh, that equals to C, C upon A, that means कि constant term upon coefficient of x square. तो अल्फा हमारे पास यहाँ पर चेक करें, अल्फा हमारे पास one by two root two है multiply minus three root two है, तो that equals to minus three upon क्या होगा, फोर के इक्वल होगा। ठीक है, और ए सी अपॉन ए के बराबर होता है, तो दैट इक्वल्स टू सी हमारे पास यहाँ पर क्या आ गया, कांस्टेंट। ठीक है, कांस्टेंट आ गया तो माइनस थ्री बाई फोर के बराबर होगा, तो that equals to minus three by four के आ गया, यानी कि अल्फा इंटू बीटा जो है सी अपॉन ए के इक्वल है। ठीक है, आइए let us consider second question. Second question हमारे पास है let P of x, second को हम मान लेंगे लेट पी ऑफ एस जो है दैट इक्वल्स टू, ये आपके पास आ गया two s square, this is two s square, उसके बाद minus two s square minus minus one plus, फिर अंडर ब्रैकेट जो है वन प्लस ब्रैकेट में टू रूट टू है, one plus two root two s और उसके बाद जो है प्लस रूट टू है, ये प्लस रूट टू है। अब यहां पर क्या है, हमें सबसे पहले जीरो जिनके फाइंड करने हैं, राइट। तो हम क्या करेंगे, ये two s square minus s and minus two root two s plus root two हो जाएगा। ठीक है, ब्रैकेट को क्या किया, ब्रेक कर दिया। अब इस दोनों में जो है ना वो एस कॉमन है, तो टू एस माइनस वन आ गया, और इन दोनों में रूट टू कॉमन है, तो यहाँ पे two s and minus one आ गया। अब आपके पास एस माइनस रूट टू बचा और यहाँ पे टू एस माइनस वन बचा। तो जब इनके जीरोज निकालेंगे आप तो पी ऑफ एस को जीरो के इक्वल करेंगे, यानी कि एस माइनस रूट टू और यहाँ पे two s minus one equals to zero होगा। दैट मीन्स कि इसका एक जीरो रूट टू आ गया और एक जीरो वन बाई टू आ गया, है ना। तो दो इसके जीरोज आ गए, ठीक है, इनके जीरो जो है वो दो आ गए। ठीक है, क्या क्या आ गया आपके पास, एक तो रूट टू आ गया और एक आपके पास क्या आएगा वन बाई रूट टू, यानी कि अल्फा को ये मान लो और यहाँ पर बीटा जो है वो वन बाई टू के बराबर आ गया। अब चेक करते हैं यहाँ पर अल्फा प्लस बीटा जो है ना दैट इज की रूट टू एंड प्लस क्या हो गया one by one by two, तो ये आपके पास आएगा two root two and plus one by two आएगा, और ये माइनस बी अपॉन ए के इक्वल होता है। तो चेक कीजिए कि माइनस बी, तो यहाँ पर बी के जगह पे हमारे पास माइनस, तो माइनस माइनस यहाँ भी साइन कट जाएगा, तो two root two plus one हो जाएगा, है ना। तो ये आपके पास क्या आ जाएगा, two root two plus one, और ए जो है coefficient of x square two, यानी कि अल्फा प्लस बीटा जो है that equals to minus b upon a के इक्वल आ गया। Now we are coming to alpha into beta. Alpha into beta is basically c upon a. तो alpha is root two, beta is one by two, so this equals to root two by two. ठीक है, अब चेक करते हैं alpha into beta c upon a के इक्वल है, दैट मीन्स कि रूट टू बाई टू के इक्वल आ रहा है, रूट टू बाई टू के इक्वल आ रहा है, तो, uh, सी बाई ए ना रूट टू बाई टू के इक्वल आ रहा है। तो क्या देखा आपने कि अल्फा इंटू बीटा जो है दैट इक्वल्स टू क्या हो गया, सी अपॉन ए। इस तरीके से हमने रिजल्ट को वेरीफाई कर लिया। तो दो बहुत इंपॉर्टेंट रिजल्ट है, जैसा कि आप सबको पता है कि alpha plus beta equals to minus b by a, that equals to minus coefficient of x upon coefficient of x square, and alpha into beta equals to c upon a, that equals to constant term upon coefficient of x square.